दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज बात करेंगे एक टॉपिक के ऊपर कि extra marital affairs जो होते हैं वो किन कारणों से, किन ग्रहों की युतियों के अनुसार या फिर किन सिचुएशंस के अंडर हमारे ग्रह कुंडली में ऐसे कौन से योग होते हैं कि हमसे ये गलतियां जो है वो हो जाती हैं। दोस्तों एक अच्छी लाइफ जो होती है इंसान की शादी के बाद एकदम से डिवोर्स के ऊपर आके खड़ी हो जाती है। एक शक की निगाह जो है वो चलनी शुरू हो जाती है रिश्तों में। तो इन सिचुएशंस में ग्रहों की क्या विडंबना है, क्या युतियां हैं, किन ग्रहों को हमें देखना चाहिए। दोस्तों शादी के टाइम पे लोग जो हैं वो गुण मिलान करते हैं। कई बार दोस्तों केसेस में क्या होता है कि गुण अच्छे भी मिल जाते हैं, लेकिन फिर भी जो डिवोर्स है वो, वो फिर भी हो जाता है दोस्तों। तो गुण मिलान होना भी एक ज़रूरी बात होती है, लेकिन क्या आपको ये चीज़ का पता है कि जिससे आप शादी कर रहे हो या जिससे आपकी ज़िंदगी जो जीवन साथी है, क्या उसकी कुंडली में ऐसे क्या योगा योग हैं कि क्या वो आपके साथ पूरी ज़िंदगी ठीक चलेगा? तो ये जो चीज़ें होती हैं दोस्तों, एक समझदार इंसान जो होता है वो भी अपने जीवन में कुछ गलतियां ऐसी कर बैठता है जिसके बाद उसको उसको पछतावा जो है वो दोस्तों वो रहता है सारी उम्र। तो ऐसी क्या युतियां हैं, क्या गोचर है, क्या ग्रहों की विडंबना है, उनके बारे में पूरी विवेचना करेंगे दोस्तों। दोस्तों अगर आप इस चैनल के ऊपर नए हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस चैनल को आप ज़रूर सपोर्ट भी करें दोस्तों। तो आने वाले टाइम में हम लाइव सेशन जो है वो भी शुरू कर पाएंगे दोस्तों। यूट्यूब की तरफ से दोस्तों जो भी एक टारगेट अचीव करना होता है लाइव सेशन के लिए, तो उसके लिए आप इस चैनल को सपोर्ट करें, तो आपकी सुविधा के लिए दोस्तों हम फ्री लाइव सेशन भी शुरू कर पाएंगे। दोस्तों टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कि extra marital affairs जो होते हैं उनके पीछे क्या योगायोग है।
दोस्तों, जैसे कि रिश्तों में शादी का जब रिश्ता आता है या आपके जीवन साथी का जब हम रिश्ता देखते हैं तो उसके लिए शुक्र जो एक भोग के ग्रह माने गए हैं, एक मेटलिस्टिक जो सुख होता है। चंद्रमा आपके घर का सुख है, शुक्र आपके बाहर का सुख है। मीन्स आपने गाड़ी खरीदी तो उसका सुख भोगा, मीन्स गाड़ी जो है वो शुक्र है दोस्तों। आपने अपने घर में चीज़ों का, जिस जिस चीज़ की आपको नीड थी उन चीज़ों का भोग किया तो वो भी शुक्र है दोस्तों। तो कहीं ना कहीं भोग जो होता है किसी भी चीज़ का, मेटलिस्टिक जो सुख होता है वो हम शुक्र ग्रह से देखते हैं। एक चकाचौंध जो होती है वो शुक्र की है दोस्तों। सौरमंडल में दोस्तों जो चमकीला ग्रह होता है वो भी शुक्र ही होता है। और कुंडली में शुक्र देव को खाना नंबर दो, खाना नंबर सात के बाप जो है वो मिले हुए हैं। और खाना नंबर बारह जहाँ पे राहु का अधिकार है उसी बाब में शुक्र देव जो है वो उच्च के हैं। तो बाकी बाबों में शुक्र की अपनी अपनी विवेचना है। हम बात सिर्फ करेंगे खाना नंबर दो की, खाना नंबर सात की, सात खाना नंबर बारह की। अब हमने जाना है दोस्तों कि खाना नंबर दो, सात और बारह में शुक्र की कहीं ना कहीं उपस्थिति होती है दोस्तों, प्रेजेंस जो है वो शुक्र की है। किसी भी इंसान का जब करेक्टर लूज होता है या इंसान अपना करेक्टर लूज करता है तो उसके अंदर जो नीचता है, जब इंसान अपना करेक्टर लूज करेगा तो कहीं ना कहीं उसके दिमाग में नीचता जो है वो बढ़ जाएगी दोस्तों। तो उसके लिए शुक्र जो है वो खाना नंबर छः में नीच के हैं। तो इंसान की कुंडली में जब कभी भी शुक्र ग्रह पीड़ित होंगे तो इंसान अपना करेक्टर जो है वो लूज करेगा ही करेगा दोस्तों। अब शुक्र के जो दुश्मन ग्रह हैं दोस्तों वो सूर्य हैं, राहु हैं और कहीं ना कहीं चंद्रमा है। सूर्य क्या है दोस्तों? सूर्य आपकी इज्जत है, मान है, प्रेस्टीज है, सोशल रिस्पेक्ट है, आपकी खुद की सेल्फ रिस्पेक्ट है। अब जब कुंडली में सूर्य और शुक्र इकट्ठे होते हैं तो राहु का निर्माण होता है। कुंडली में बैठे हुए राहु भी खराब होते हैं तो जातक कहीं ना कहीं एक अच्छे ओहदे पे होने के बावजूद भी उसके ऊपर अगर वर्षफल में कहीं ना कहीं शुक्र और सूर्य की युति खराब आई हो तो बदनामी के जो लक्षण है उसके ऊपर लग जाते हैं दोस्तों।
तो सूर्य शुक्र की युति में भी ये चीज़ें देखी जाती हैं। <clears throat> हेल्थ इश्यूज जो हैं वो भी सूर्य और शुक्र की युति में ही होते हैं। कुंडली में दोस्तों जब कभी सूर्य शुक्र और राहु आपके पंचम भाव से संबंध बनाएंगे, पंचम भाव क्या है दोस्तों? पंचम भाव आपकी एजुकेशन भी है और कहीं ना कहीं पंचम भाव आपकी लव मैरिज भी है दोस्तों। लव जो है वो पंचम भाव से आता है, सप्तम से मैरिज होती है। तो शुक्र और राहु जब पंचम भाव में बैठेंगे, ये भाव जो है ये सूर्य का भाव है दोस्तों। सूर्य आपकी मान पद प्रतिष्ठा भी है, आपकी एजुकेशन भी है। तो इस भाव में सूर्य जो है उनका ऋण भी लगेगा और बृहस्पति का ऋण भी लगेगा। मीन्स पंचम भाव आपका पीड़ित है शुक्र और राहु के आने के कारण। तो कुंडली में जब कभी भी दोस्तों शुक्र और राहु की कंजक्शन होती है तो इंसान के अंदर जो extra marital affair की जो लालसा है वो बढ़ जाती है दोस्तों, स्किन की प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं, शादी के एक जो शक की निगाह है वो बढ़ जाती है, डिवोर्सेस के हालात जो वो बन जाते हैं दोस्तों। कुंडली में शुक्र खाना नंबर छः में हो, राहु सप्तम भाव में हो, मीन्स शुक्र के भाव में राहु दे बैठे हों और शुक्र खुद नीच के हों, तब भी इंसान जो है वो लव मैरिज की तरफ जाता है दोस्तों। लव मैरिज होने के बाद भी उसकी ज़िंदगी में तूफान जैसे हालात बन जाते हैं दोस्तों। कुंडली में दोस्तों जब कभी चंद्रमा और चंद्रमा और शुक्र इकट्ठे होते हैं, ये दोनों स्त्री ग्रह हैं। चंद्रमा मन है, शुक्र भोग है। मीन्स जब कभी भी शुक्र और चंद्रमा आपस में मिलते हैं तो कहीं ना कहीं नीच के केतु का निर्माण होता है। केतु जो है वो छठे भाव से संबंध रखते हैं, जो कि आपकी सोच है, आपकी पाताल की सोच है दोस्तों। राहु विचार है, केतु सोच है। पर यहाँ पे हालात जो बन रहे हैं चंद्रमा और शुक्र के कारण, हालात जो बन रहे हैं वो नीच के केतु के बन रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इंसान नशे की तरफ जाता है, अपने भोग को पाने के लिए उसका मन जो है वो कहीं ना कहीं नेगेटिव सेंस में एक्टिव होता है। तो ये भी एक खतरनाक युति जो है वो मानी गई है दोस्तों। तो कुंडली में जब कभी भी चंद्र और शुक्र इकट्ठे होते हैं तो इंसान के पास भोग करने के जो सुख हैं वो तो होते हैं, लेकिन मन के सुख नहीं होते दोस्तों। इंसान मन से पीड़ित रहता ही रहता है और मन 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 पीड़ित होने के कारण, केतु की नेगेटिविटी होने के कारण इंसान के जो पैर हैं वो गलत डायरेक्शन की तरफ चले जाते हैं। तो इन युति को भी आपको समझना चाहिए। कुंडली में जब कभी शुक्र लगन में आते हैं दोस्तों, तब भी इंसान जो है वो लव मैरिज की तरफ जाता है, रंग बिरंगी दुनिया की तरफ वो अट्रैक्ट होता है। अच्छे अच्छे कपड़े डालना, ब्रांडेड कपड़े डालना, सजो सजावट करना, बन ठन के रहना और बदनीयत करना, ये सब शुक्र लगन की ही निशानी होती है अगर कुंडली में कहीं ना कहीं सूर्य भी पीड़ित हो।
शुक्र दोस्तों जब खाना नंबर 11 में होते हैं तब भी इंसान के अंदर लालसा जो बढ़ जाती है, इंसान पैसे का पीर बन जाता है दोस्तों, पैसे की लालसा उसके अंदर होती है, पैसा कमाने की चाहत होती है, क्योंकि शुक्र स्त्री ग्रह है और खाना नंबर 11 आमदन है, तो कहीं ना कहीं स्त्रियों के द्वारा इंसान को सुख मिलता है। यहाँ पे पैसे की जो रास्ते हैं वो किसी स्त्री के द्वारा ही खुलते हैं। लेकिन ये घर शनि के अंडर भी चलता है, तो अगर इंसान अपना करैक्टर ठीक रखे तो ऊंचाइयों को छूता है, क्योंकि शुक्र और शनि मिलके उच्च के केतु बनते हैं इलेवेंथ हाउस में। लेकिन अगर यहाँ पे आपने शुक्र को ख़राब किया तो जो बदनामी और लांछन जो है वो आपके ऊपर लग जाते हैं दोस्तों। कुंडली में दोस्तों जब कभी शुक्र खाना नंबर छः में होते हैं तब भी इंसान का जो करैक्टर है वो कहीं ना कहीं गलत होता है दोस्तों। अपनी बदनीयत के कारण, अपनी गलत सोच के कारण इंसान खुद ही अपनी दुश्मनी जो है वो पैदा कर लेता है। और इंसान की जो वाइफ होती है दोस्तों वो भी, उसकी भी कहीं ना कहीं हेल्थ इश्यूज जो है वो चलते रहते हैं दोस्तों। तो इन चीज़ों को भी आप जरूर समझें। खाना नंबर दो, खाना नंबर सात में शुक्र अच्छे माने गए हैं दोस्तों, और खाना नंबर बारह जो उच्च के हैं वहाँ पे तो शुक्र वैसे ही अच्छे माने गए हैं दोस्तों, कामधेनु गाय तक बोला गया है उसको। लेकिन खाना नंबर बारह में जब शुक्र बैठते हैं तो ये भाव बृहस्पति का भी है, ये भाव राहु का भी है, तो राहु का ऋण भी लगता है, बृहस्पति का ऋण भी लगता है। अब ऋण के कारण यहाँ पे अगर आपने शुक्र जो कि दो अंशों से मिलके बना है, राहु और केतु को जब हम जोड़ते हैं दोस्तों तो शुक्र का निर्माण होता है। अब शुक्र में दो अंश हैं, मीन्स नेकी का असर केतु का है, बदी का असर राहु का है। सोच केतु की है, विचार राहु के हैं। अगर आपने शुक्र को राहु के अकॉर्डिंग चलाया तो केतु कहीं ना कहीं आपकी पुत्र संतान है, आपका सुख है, ब्रांड ब्रांड है, इज्जत है, शोहरत है, तो उसको बदनामी लगेगी। तो हमेशा शुक्र को उसके दुश्मन ग्रहों से बचा के चलना चाहिए, सूर्य, चंद्र और राहु से। कुंडली में भी जब कभी दोस्तों राहु खाना नंबर दो में हो, खाना नंबर सात में हो तो आप उपाय कर सकते हैं। कुंडली में शुक्र जब चंद्रमा के घर में खाना नंबर चार में हो तब भी आप उपाय कर सकते हैं। और जब कभी दोस्तों कुंडली में शुक्र लगन में होते हैं, जो जहाँ की सूर्य कारक माने गए हैं, सूर्य का घर है ये, तो आप यहाँ पे भी शुक्र के उपाय कर सकते हैं। तो इन चीज़ों को समझना जरूरी है दोस्तों, विवेचना करने के बाद ही हम उपाय करते हैं। ओवरऑल अगर आप सिंपल भाषा में समझें कि लव मैरिज आज के टाइम में एक ट्रेंड बन चुका है दोस्तों। तो लव मैरिज पंचम भाव से होती है। पंचम भाव में बैठे हुए ग्रहों को देखें, पंचम भाव का स्वामी कहीं राहु से तो पीड़ित नहीं है।
क्या सप्तम भाव के जो कारक हैं बुध और शुक्र, क्या वो राहु से पीड़ित तो नहीं है? तो उन चीज़ों को समझने के बाद ही आप डिसाइड करें कि आपने अपने जीवन साथी के साथ ज़िंदगी कैसे गुजारनी है दोस्तों। ये ग्रहों की युति आपको जो है जन्म कुंडली के अनुसार मिली हुई है, लेकिन थोड़े से परहेज और थोड़े से उपायों से आप अपने जीवन को कुछ हद तक अच्छा कर सकते हैं दोस्तों। कुंडली में जब कभी भी दोस्तों गोचर में शुक्र और राहु इकट्ठे होते हैं तब भी बदनामी के योग बनते हैं। कुंडली में शुक्र जब लगन से, छठे भाव से, अष्टम भाव से और नाइन्थ हाउस से गुजरते हैं तब भी बदनामी के योग बनते हैं। कुंडली में जब कुंडली वर्षफल के हिसाब से शुक्र की पोजीशन जब कभी भी आपकी कुंडली में ख़राब होगी तो आपके जीवन साथी की हेल्थ, आपका मेटलिस्टिक सुख कहीं ना कहीं पीड़ित होगा दोस्तों। मियाँ बीवी के झगड़े खाना नंबर बारह से हैं। मियाँ बीवी की आपस की अंडरस्टैंडिंग खाना नंबर सात से है। खाना नंबर सात जो है वो जीवन साथी है दोस्तों आपका। वहाँ से हम चक्की देखते हैं, मीन्स दो पार्टनर का जो सुख है आपस में बातचीत जो अंडरस्टैंडिंग जो होती है वो सप्तम भाव से है और बेडरूम का सुख बारहवां भाव है। तो इन दोनों चीज़ों को देख के ही आप डिसाइड करें कि आपकी कुंडली में ये युतियाँ हैं तो आप उनका निर्माण जो है वो कर सकते हैं, आप उनका उपाय जो है वो कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये छोटी सी वीडियो जो थी वो मैंने इस टॉपिक के ऊपर बनाई कि आपको अपनी कुंडली में इस बात का पता होना चाहिए कि आपकी कुंडली में युतियाँ कौन से भाव में बनी हुई हैं, क्या आपने अपने आप के ऊपर परहेज रखा हुआ है। तो कुंडली में बनने वाली युतियों के हम उपायों से कुछ हद तक राहत पा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं दोस्तों तो मैं उम्मीद करता हूं आप इस वीडियो को लाइक भी करेंगे और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे दोस्तों। और दोस्तों नोटिफिकेशन की जो बेल है आप उसको भी ज़रूर ऑन करें, प्रेस कर लें, तो हमारे द्वारा जो भी वीडियोस जो है वो जब हम अपलोड करेंगे आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी दोस्तों। और दोस्तों आप का कोई बेसिक सजेशन हो, आप जिस टॉपिक के बारे में जानना चाहते हो तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। हम कोशिश करेंगे कि हम उसके ऊपर भी वीडियो जो है वो बना सकें दोस्तों। तो दोस्तों आने वाले सीरीज़ में बात कर रहे हैं हम राहु की, तो राहु खाना नंबर ग्यारह की बात करेंगे। आज के लिए दोस्तों इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।